हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। कुछ important updates SSC exam से रिलेटेड हम इस video में डिस्कस करेंगे। SSC CGL का फॉर्म भरते टाइम काफ़ी लोगों को दिक्कत आ रही है, जैसे Junior Statistical officer post के लिए जो अप्लाई कर रहे हैं उन्हें दिक्कत आ रही है एक पर्टिकुलर एज लिमिट के बाद, उस वो क्या इशू है, मेन क्या करना है उसके बारे में डिस्कशन होगा। साथ ही साथ Jharkhand में कुछ लोग हैं जो कास्ट Certificates नहीं बनवा पा रहे क्योंकि वहाँ पे एम्प्लॉयज strike पे हैं, तो उसके लिए भी आपको एसएससी को मेल करके सारी अपनी चीज़ें बतानी होंगी। Delhi police constable ministerial admit card status out हो गए हैं, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन होगा। ठीक है, कुछ लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने Delhi से या एनआर रीजन से फॉर्म भरा था, उन्हें सेंटर Indore दे दिया गया है, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा गलत है टीयर वन के लिए ही। SSC Stenographer 2022 Examination में कितने फॉर्म फिल किए गए हैं, income tax department and CBIC department में कितनी वैकेंसीज हैं उसके बारे में बात करेंगे। और IMD में जो वैकेंसीज रिपोर्ट की गई है वो 990 समथिंग है, उसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, उससे रिलेटेड एक डिटेल्ड video मैं जल्द ही अपलोड करूँगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हम इस video में डिस्कस कर रहे होंगे। इनमें से अगर आपके लिए कोई भी चीज़ रेलिवेंट है तो आप video को देखें, otherwise you can skip the video. Okay, so let's get started. सबसे पहले तो जो टेलीग्राम चैनल है RBE का, वहाँ पे मैंने कल ट्रायंगल के कंप्लीट फार्मूला नोट डाले थे, जिससे कि आप क्विक रिवीजन कर पाएँ एग्जाम से पहले कौन कौन से इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं। जैसे एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी हो गया, उसके बाद ट्रायंगल फॉर्मेशन के लिए किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, उस पर किस तरह से क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, सारे फॉर्मूला आपको दिख जाएंगे। ठीक है, तो लगभग बीस इक्कीस पेज है, आप चाहें तो इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, otherwise you can use it in the PDF form for quick revision. ठीक है, वेरी बेनिफिशियल नोट्स। ओके, अब मैं बात करता हूँ JSO के, Junior Statistical officer की। ठीक है, इसमें हमारे पास ये पे लेवल की सिक्स सिक्स की जॉब होती है Junior Statistical officer. ये इकलौती ऐसी पोस्ट है SSC CGL के थ्रू जिसमें जो एज देखी जाती है वो बत्तीस ईयर्स तक देखी जाती है, मतलब आप बत्तीस साल के भी एलिजिबल होते हैं। जनरली मैक्सिमम पोस्ट के लिए जो मैक्सिमम एज होती है वो थर्टी ईयर्स होती है, तो इस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए थर्टी टू ईयर्स है। तो बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे होते हैं जो थर्टी वन ईयर्स के हैं या थर्टी टू ईयर्स के अभी कम्प्लीटली नहीं हुए हैं, तो वो इस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए ही एलिजिबल रहते हैं cgl के थ्रू, बाकी पोस्ट के लिए नहीं। अच्छा, जो रिलैक्सेशन होता है वो तो सभी मैक्स अपर एज लिमिट में वो तो सभी पोस्ट के लिए होता है, तो ओबीसी कैटेगरी के लिए वही JSO की एज थर्टी फाइव ईयर्स हो जाती है, एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए वही थर्टी सेवन हो जाती है। तो दिक्कत क्या आ रही है जब आप फॉर्म फिल कर रहे हैं, जो लोग थर्टी वन ईयर्स के हैं, थर्टी टू ईयर्स के हैं, अगर अनरिजर्व कैटेगरी की बात करूँ या फिर ओबीसी एससी एसटी कैंडिडेट्स की बात करेंगे, ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स मान लो आपका तीन साल का एज रिलैक्सेशन है तो वो थर्टी फोर ईयर्स के हैं, तो वो फॉर्म फिल नहीं कर पा रही है। लिखा रहा है age is not under the specified range for this examination, kindly fill the form again. तो ये नहीं होना चाहिए, एसएससी के एंड पे एरर, उन्होंने अपर एज लिमिट थर्टी रख दिया गलती से। तो यहाँ पे आप सभी लोगों को एसएससी को मेल करना है जिनकी क्वेरी है। ठीक है, डीओपीटी में आप ग्रीवेंसेस भी डाल सकते हैं, आप गूगल पर सर्च करेंगे how to file grievance in DOPT, हो सकता है यूट्यूब पे मेरी ही कुछ वीडियोज़ मिल जाए आपको उससे रिलेटेड। बाकी बहुत सिंपल प्रोसेस होता है, आप डाल सकते हैं। बाकी एसएससी को मेल कर सकते हैं, ये एसएससी का रीजनल नेटवर्क है। ठीक है, यहाँ पर आपको उनकी ईमेल आईडी मिल जाएगी, इंक्वायरी पर आप मेल भेज दें।
कि ये ये इशू वो फेस कर रहे हैं, उनके जो रीजनल कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं उन पर भी कॉन्टैक्ट करके एक बार आप अपना इशू बताएंगे तो वहाँ तक पहुँचेगी और एक दो दिन में वो उसे रिजॉल्व भी कर देंगे। हो सकता है एक दो दिन का टाइम एक्स्ट्रा भी दे दें फॉर्म भरने में, बट उसकी गारंटी नहीं है, बट ये इशू रिजॉल्व हो जाना चाहिए, ठीक है, हो जाएगा मतलब। तो आप अपना सबसे पहले ये काम करें जिन लोगों को इशू आ रहा है, ठीक है। जिन लोगों को इशू नहीं आ रहा फिर भी वो एक बार एक दो मेल्स डाल देंगे तो बाकी, क्योंकि बहुत लिमिटेड लोग होंगे जो इकतीस से बत्तीस साल के होंगे, ठीक है, उन लोगों को थोड़ी स्ट्रेंथ बढ़ेगी और ये इशू जल्दी रिजॉल्व होगा। अगर मैं head constable ministerial examination की बात करूँ, इसके स्टेटस आउट हो गए हैं, ये आपको रीजनल वेबसाइट्स पे जाके चेक करने होते हैं। जैसे एसएससी की ये सारी की सारी रीजनल वेबसाइट्स हैं, ठीक है, जिस रीजन से आपने फॉर्म फिल किया उसी रीजन की वेबसाइट पे आपका admit card status आता है, जिसमें आप exam date, exam city, exam time जान पाते हैं। admit card आपका एग्जाम डे से चार दिन पहले आता है। मान लो आपका एग्जामिनेशन पड़ रहा है पंद्रह अक्टूबर को, तो आपका जो admit card आएगा मोस्ट प्रोबेबली वो दस ग्यारह अक्टूबर के आसपास आएगा, जिसे आप डाउनलोड करके एग्जाम में लेके जाते हैं, जिसमें आपका सेंटर का क्या नाम है वो भी मेंशन होता है, ठीक है। कुछ लोगों ने ये बताया कि उन्होंने नॉर्दर्न रीजन से form fillup किया था और उनका जो एग्जामिनेशन सेंटर दे दिया वो इंदौर दे दिया। ये चीज़ हमने S S C C G L twenty twenty one में भी देखी थी कि टीयर टू के सेंटर मैक्सिमम लोगों का नॉर्थ रीजन से मतलब काफ़ी ज़्यादा लोगों का इंदौर बहुत बहुत दूर दे दिया था, ठीक है। तो ये कम से कम टीयर वन स्टेज पे तो नहीं करना चाहिए एसएससी को, क्योंकि head constable ministerial examination ऐसा एग्जाम नहीं है जो वन डे में कराया जा रहा है, ठीक है। अगर आप टाइमलाइन इसकी देखेंगे तो ये दस अक्टूबर से लेके बीस अक्टूबर तक चलने वाला है, ठीक है। ये दस दिन का एग्जामिनेशन है, तो क्यों इतनी दूर दूर भेज रहे हो यार? तुम एन आर रीजन में एडजस्ट कर सकते हो, वरना एक दो एक्स्ट्रा शिफ्ट में पेपर करा सकते हो। इतनी दूर भेजने का मेरे हिसाब से कोई भी मतलब नहीं है, ये परेशान करने वाली बात है। एसएससी को इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए और जल्द से जल्द कोशिश करनी चाहिए जिन लोगों का ऐसा इशू आया, इतनी दूर दूर भेजा है, उनके री admit card status upload करके या कुछ ना कुछ करना चाहिए। उम्मीद कम है बट चाहेंगे तो वो कर सकते हैं। इतनी दूर एग्जाम सेंटर मेरी तो समझ के बाहर है यार, इस एग्ज़ाम के लिए दे रहे हो तुम्हारा आने जाने का किराया इतना खर्चा उठा के पूरा तीन चार दिन सब कुछ, कोई जॉब में है तो छुट्टी लेनी पड़ेगी, बड़ा मुश्किल काम है। चलो आगे बात करते हैं। कुछ लोगों को जब वो डिटेल्स चेक कर रहे होंगे ना अपनी स्टेटस की, तो उसमें इनवैलिड डिटेल्स लिखा होगा कि इधर रोल नंबर is wrong और समथिंग लाइक that, ठीक है। और आप सही डाल रहे हो तब भी ये इशू आ जाता है। तो आपको ऐसे में क्या करना है, जिस भी रीजन से आप अपना admit card status चेक कर रहे हैं उसके रीजनल ऑफिस में मेल करना है आपको, जो पीछे मैंने डिटेल्स दी हैं यहाँ पे इंक्वायरी पे आप मेल करेंगे तो कि ये मेरा इशू आ रहा है, तो वो रिजोल्व कर देंगे, ठीक है। ये ये वरना एक दो दिन में अपने आप भी रिजोल्व हो सकता है, ठीक है। कई बार ऐसा इशू होता है तो घबराने वाली कोई ज़रूरत नहीं है इसमें। और बाकी जो आपके एग्जामिनेशन आप देखेंगे sub inspector in Delhi police, ये एग्जामिनेशन नौ ग्यारह को होगा, मतलब अगले महीने नवंबर में नौ से ग्यारह तारीख के बीच में। Stenographer grade C and grade D examination भी सत्रह नवंबर से अट्ठारह नवंबर के बीच में चलने वाला है। इनकी प्रीवियस ईयर की पीडीएफ सारी टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है, एसएससी के सभी एग्जाम्स की होती हैं, वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। Stenographer 2022 में कितने लोगों ने फॉर्म फिल किया, इसके लिए आरटीआई लगाई गई थी और आरटीआई का रिप्लाई आया five lakh twenty six thousand eight six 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 candidates.
ठीक है, पिछले साल के कंपेरिजन में थोड़े ज़्यादा कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने फॉर्म फिल किया। कैटेगरी वाइज आप देखना चाहें एससी कैटेगरी से यहाँ पे one lakh forty four thousand, S T category से फोर्टी नाइन थाउजेंड समथिंग है, ओबीसी कैटेगरी से one lakh ninety two thousand, E W S category से थर्टी थ्री थाउजेंड और यू आर से वन लाख समथिंग कैंडिडेट्स ने फॉर्म भरा है। तो अगर मैं देखूँ यहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉर्म ओबीसी कैटेगरी से है, फिर आपका एससी कैटेगरी से है, फिर यूआर से, फिर एसटी से और फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से। ठीक है, इसके बाद मैंने कुछ और आरटीआई लगाई थी जिसके बारे में अभी रिप्लाई नहीं मिला है, जैसे ही आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। S S T steno 2020 की ओल्ड वैकेंसी, मतलब जो 2020 एग्जामिनेशन अभी हुआ था पहले, उसकी वैकेंसीज आप देखेंगे टोटल 842 वैकेंसीज थी। 2019 एग्जामिनेशन की 477 वैकेंसीज थी। क्योंकि इस बार 2021 स्टेनो का एग्जाम नहीं हुआ है, 2022 डायरेक्टली हो रहा है, तो दो साल की मर्ज हो गई वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी, तो ज़्यादा वैकेंसीज आएंगी, मैंने पहले भी बताया था आपको। एंड आप देखेंगे यहाँ पे CBIC department, central board of indirect taxes and customs, उसके अंदर जो stenographer की टोटल वैकेंसीज हैं, दो तरह की वैकेंसी होती है, stenographer वन और stenographer टू। Stenographer वन की आप वैकेंसीज देखेंगे टोटल 75 वैकेंसीज हैं, जिसमें आप रीजन वाइज देख सकते हैं कितनी कितनी वैकेंसीज रिपोर्ट की गई हैं। जो एसएससी की तरफ से ऑफिशियल वैकेंसी आएगी उसमें रीजन वाइज नहीं देता, उसमें कंपाइल्ड देता है, यहाँ पे रीजन वाइज आप देख सकते हैं। ठीक है, सबसे ज़्यादा अगर वैकेंसीज देखेंगे हम तो ये आपकी DGPM में stenographer वन की वैकेंसीज। अगर मैं आगे बात करता हूँ यहाँ पे भोप ये पंद्रह वैकेंसीज है हमारे पास चेन्नई में। ठीक है, साउथ में ही वैकेंसी सबसे ज़्यादा आ रही है, जीएसटी काफ़ी टाइम से हम देख रहे हैं। पुणे में दस वैकेंसी है, पुणे में अच्छी हैं। अगर मैं देखता हूँ यहाँ पे stenographer ग्रेड टू की वैकेंसी जो है हमारे पास टोटल ये फिफ्टी सिक्स रिपोर्ट की गई हैं। ठीक है, और इसमें ट्वेंटी फोर आपकी DGPM में है और बाकी आप देख सकते हैं इसमें अगेन पुणे में छः वैकेंसीज हैं, बाकी जगह पे बहुत कम कम वैकेंसीज हैं। ठीक है, अगर मैं stenographer ग्रेड टू की बात करता हूँ, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट CBDT के अंदर कितनी वैकेंसी रिपोर्ट की गई है, इसमें बहुत अच्छी वैकेंसी है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं stenographer से तो अच्छा मौका ही है। फाइव फोर्टी सिक्स वैकेंसीज हैं, this is in itself a big number. अगर आप देखेंगे इसमें बैंगलोर में सेवेंटी सेवन वैकेंसीज हैं, अगर Delhi में देखूँ तो Delhi में सिक्सटीन ही है। सबसे ज़्यादा वैकेंसीज कोलकाता के अंदर हैं। ठीक है, वेस्ट बंगाल कोलकाता से अगर आप हैं तो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पे मिल रहा है। मुंबई के अंदर सिक्सटी सेवन वैकेंसीज हैं एंड सो ऑन। ये हमारा stenographer से रिलेटेड बात हुई। ठीक है, पिछले साल जो stenographer 2020 का एग्जामिनेशन हुआ था, इसमें जो लोग अपीयर हुए थे टीयर वन एग्जामिनेशन में वो one lakh seventeen thousand something होते, एक लाख बीस हज़ार के आसपास मान लो मोटा मोटा। ठीक है, तब भी फॉर्म शायद चार से पाँच लाख के बीच में लोगों ने फॉर्म फिल किया था, इस बार पाँच लाख से थोड़े से ज़्यादा है। तो आप मान के चलें, देखो फॉर्म stenographer का बहुत लोग भर देते हैं लेकिन एग्जाम देने नहीं जाते, और बाकी सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें स्टेनोग्राफी नहीं आती, तो फिर उन्हें लगता है कि यार इतने कम टाइम में तो सीख नहीं पाएंगे, तो वो स्किप कर देते हैं पेपर को। तो ओवरऑल अगर मैं देखूँ stenographer के जो अटेंडेंस हो सकती है, जो टीयर वन दे रहे होंगे लोग, ठीक है, वो आपका लगभग डेढ़ लाख के आसपास होंगे। ठीक है, डेढ़ लाख या उससे थोड़े से कम। और जो वैकेंसीज होंगी आपकी पंद्रह सौ से ज़्यादा होंगी मोस्ट प्रोबेबली, जो अभी देख के लग रहा है CBDT और CBIC की देख के, और दो साल की मर्ज होकर भी आएंगी तो पंद्रह सौ से ज़्यादा बिल्कुल हो सकती है। मिशन मोड में रिक्रूटमेंट चल रही है। जिन्हें स्टेनोग्राफी आती है वो अपना हंड्रेड परसेंट stenographer वाले एग्जामिनेशन को दें, आपका डेफिनेटली सिलेक्शन होगा। बाकी इसमें मैथ्स नहीं आता स्टेनोग्राफी में, तो बाकी इंग्लिश जी के रीजनिंग तो तीनों आ ही रहे हैं, तो cgl की तैयारी कर रहे हैं तो तो भी आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर स्टेनोग्राफी आपको आती है तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर मैं आगे बात करता हूँ scientific assistant in I M D India meteorological department 2022, इसका नोटिफिकेशन आउट हो गया है। इससे पहले इसका एग्जाम शायद 2017 में हुआ था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, ठीक है। इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशनल वीडियो मैं लेके आऊँगा जिसमें सारी चीज़ें आपकी जो भी क्वेरीज सारी क्लियर हो जाएंगी। जो लोग ऑलरेडी वर्किंग है आईएमडी में उनसे भी बात करके कोशिश करूँगा एक इंटरव्यू कंडक्ट कराया जा सके तो एक इंटरव्यू भी कर लेंगे, सो that आपको प्रिपरेशन में कोई भी दिक्कत ना आए। आप जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं, बेसिकली ये साइंस बैकग्राउंड से जो लोग हैं उनके लिए ही है, ठीक है। जो अप्लाई करना चाहें वो अप्लाई कर सकते हैं। कंप्लीट नोटिफिकेशन आपको एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे ही मिल जाएगा। जैसे ही लॉगिन करोगे नोटिफिकेशन का लिंक आएगा, वरना टॉप पे ही जैसे एसएससी वेबसाइट पे जाओगे तभी आपको नोटिफिकेशन दिखेगा। फॉर्म आपके तीस तारीख को ही निकल गए थे, लास्ट डेट है एटीन्थ अक्टूबर फॉर्म को भरने की। एग्जाम आपका दिसंबर में करवाया जाएगा। इसका टीयर वन बिल्कुल cgl जैसा ही होता है और टीयर वन के अंदर दो पार्ट होते हैं। वन पार्ट एक बिल्कुल cgl जैसा होता है सौ नंबर का, एक पार्ट होता है सौ नंबर का जिसमें फिजिक्स या अदर सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कौन सी स्ट्रीम थी आपके पास, ठीक है। तो एक बार नोटिफिकेशन आप खुद पढ़ेंगे तो समझ आ जाएगा, वरना मैं नोटिफिकेशन की डिटेल वीडियो जल्द ही पब्लिश करूंगा जिसमें एक एक चीज़ आपको एक्सप्लेन की जाएगी, जो भी आपकी क्वेरी सारी रिजॉल्व हो जाएंगी, ठीक है। ये लेवल सिक्स की पोस्ट होती है, group B non gazetted post, non ministerial post है। वैकेंसी जिसमें 990 अभी रिपोर्ट की गई है, हो सकता है आने वाले टाइम में थोड़ी सी बढ़ या घट जाए, ठीक है। So this was the update, जो भी मुझे सारी चीज़ें डिस्कस करनी थी। I hope this video is beneficial to you. SSC CGL 2022 में कितनी वैकेंसी अभी तक आई हैं डिपार्टमेंट वाइज वो मैंने बताया था आपको लास्ट वीडियो के अंदर। सैलरी अभी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज की क्या चल रही है, SSC CGL की क्या स्ट्रेटेजी आप फॉलो कर सकते हैं, cpo की क्या स्ट्रेटेजी आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। SSC CGL tier one के प्रीवियस ईयर के पेपर्स मैथ्स के, साइंस के, वो हमने करवा दिए हैं, आप वो वीडियोज़ देख सकते हैं, ठीक है। तो चैनल से जुड़े रहें SSC exam से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन के लिए और कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए आप RBE application को डाउनलोड कर सकते हैं, जहाँ पे कंप्लीट कोर्सेज मिल जाएंगे आपको, ठीक है, जिसमें मैथ्स का कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, ठीक है, साइंस का कंप्लीट कोर्स अपलोड कर दिया गया है, एंड उसके बाद पॉलिटी ख़त्म होने वाला है ऑलमोस्ट। एंड अगर इंग्लिश की बात करूँ तो इंग्लिश का कोर्स ऑलरेडी चल रहा है, जिसमें काफ़ी सारे चैप्टर्स कंप्लीट करा दिए जा चुके हैं, ठीक है। तो वीडियो से आप कम से कम टाइम में अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, आपसे यहीं अलविदा लेता हूँ। Bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद।